बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आप लोग इतना ज़्यादा beauty tips को एंजॉय कर रहे हैं और फॉलो भी कर रहे हैं। आम, तो मैंने सोचा कि कुछ थोड़े से different and out of the ordinary mask आज आपके साथ शेयर करूंगी। Um, ये प्रिडोमिनेंटली ऐसे फेस मास्क हैं uh, जो सारे ही यूज़ कर सकते हैं और मैं आपने नोटिस किया होगा कि कम से कम चीज़ों के साथ आप लोगों को बनाना सिखाती हूँ, इसलिए क्योंकि जब बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स डालने होते हैं और बहुत ज़्यादा चीज़ें करनी पड़ती हैं तो एक हैसल लगना शुरू हो जाता है। Um, मेरी कोशिश ये है कि आप लोगों को ऐसे गाइड करूं कि घर पे अवेलेबल चीज़ों को ही आप यूटिलाइज़ करके झटपट अंदाज में उनको आ, अपने चेहरे पे लगाएं। पंद्रह मिनट जितनी देर आपने मास्क लगाया, वैसे तो मेरी हमेशा ख्वाहिश ये होती है कि प्लीज़ वो पंद्रह बीस मिनट रिलैक्स करने को ले लिया करें, लेकिन आप लोग क्योंकि मेरी तरह आदत से मजबूर है तो मुझे पता है कि ज़्यादातर जो यंग लोग हैं वो मास्क शास्क अपना लगा के, जो लड़कियां हैं, I am so glad to know कि लड़के भी इन चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं। तो ज़्यादातर आप लोग अपने मुंह में मास्क वास्क लगा के कोई पढ़ाई करना शुरू हो जाता है, कोई कुछ और कर रहा होता है। सो जिसने जो भी करना है it's perfectly fine, but लगाएं at least right fifteen twenty thirty minutes के लिए, जितना भी जिस मास्क का टाइम है, एंड then उसको वॉश ऑफ कर दे पानी के साथ। जनरली जो मास्क मैं आपको बताती हूँ उनको सोप एंड वाटर से वाइप वॉश ऑफ करने की ज़रूरत नहीं होती। याद रखें साबुन में या जो फेस वॉशेस भी होते हैं उनमें बहुत से ऐसे हार्श इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिनसे जो भी आपने ट्रीटमेंट की होती है उसके असर असरात जो हैं वो ज़ीरो हो जाते हैं। और ये जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, जैसे इस वक्त मेरे पास संदल का पाउडर पड़ा हुआ है, संदलवुड का पाउडर, ये ज़रा तो मुश्किल से मिलने वाली चीज़ है, लेकिन ऑनेस्टली किसी भी पंसारी की दुकान पे जाके आप कहेंगे तो आपको दे देंगे। ये खीरा है, फ्रेश खीरे को मैंने कद्दूकश किया है, और रोज़ वाटर, अर्के गुलाब। अर्के गुलाब ज़्यादातर लोग अपने घरों में रखते हैं, स्पेशली गर्मियों में। तो अगर आप अर्के गुलाब को अपने फ्रिज में रखें तो आते जाते अपने फेस एंड नेक पे स्प्रे कर लें, बहुत ही अच्छा आपकी स्किन को एक ठंडा असर भी देता है और एक बड़ी प्यारी सी फ्रेगरेंस भी आती है। Then शहद है मेरे पास इस वक्त पड़ा हुआ, और लीमू का रस, अगेन घर में ईजिली अवेलेबल थिंग्स। ये मैंने केला मैश करके रखा है, और वो केला जो बेचारा काफ़ी जिसकी हालत ख़राब हो चुकी थी, अभी मैं इसकी कहानी भी आपको बताऊंगी। मेरे घर में तो आ, बल्कि मेरी जो दोस्त हैं अफीफा, जिनसे मैं अभी गुफ्तगू कर रही थी, जो हमारी प्रोड्यूसर भी हैं चैनल की, तो वो मुझे यही कह रही थी कि एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर के मेरी मेरे बच्चे भी केलों को हाथ नहीं लगाते अगर उन पर एक दाग छोटा सा भी लगा हुआ हो। एंड it's true, ज़रा सा भी कोई दाग धब्बे वाला केला हो तो उसको हाथ नहीं लगाता। दही भी ऑलमोस्ट हर बंदे के घर में होती है। बाय the way, जितनी ज़्यादा नेचुरल चीज़ें उतनी ज़्यादा मुझे खुशी होती है। अगर संदल का पाउडर भी आप अपने सामने संदल की लकड़ी को ग्राइंड करवा के यूज़ करें तो बेस्ट है। रोज़ वाटर, अर्के गुलाब भी बाय the way किसी दिन मैं आपको घर पे बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही ईजी है, इतना कोई टफ नहीं होता। um, होममेड चीज़ें, ऑथेंटिक चीज़ें स्किन के लिए भी अच्छी होती हैं। प्योर शहद हो, नींबू का रस आप फ्रेश निकालें, वो भी बेहतरीन है। एंड then of course दही भी अगर फ्रेश घर पे डला हुआ हो तो क्या ही बात है, उसका जायका ही फ़र्क होता है। So let's start with the right side which is मेरे पास केला है और दही है। Um, ये एक एज ओल्ड मास्क है जो स्किन के लिए बहुत ही बेहतरीन है। सिंपली कोई भी केला जो आपके पास पड़ा हुआ है जिसको कोई इस्तेमाल नहीं करना चाहता और आप उसको देख रहे हैं और कह रहे हैं आए हाय अब मुझे इसको फेंकना पड़ेगा, कौन खाएगा, तो बेशक जितना हिस्सा उसका ठीक है उसको आप कट करके खा लें और जो बाकी का हिस्सा है जो थोड़ा सा ब्राउन हो गया है या थोड़ा सा पिलपिला हो गया है, आपका भी खाने को नहीं जी नहीं चाह रहा, उसको मैश कर लें। उसके बाद आपने उसके अंदर सिंपली इतनी सी आपने इसमें दही डालनी है और आपने इसको कर लेना है मिक्स मिक्स। मैं आपको बता नहीं सकती, यही एक बेस होती है यूजुअली स्मूदीज़ की। ये आपका इतना बेहतरीन मास्क बन गया। अच्छी तरह इसको मिक्स कर लें। दही का लैक्टिक एसिड, केलों के अंदर potassium and so many other awesome qualities. ये आपका केले और दही का इतना सिंपल मास्क बन गया। फेस एंड नेक पे लगाएं और आराम से लेट जाएं। प्लीज़ 10 मिनट के लिए लेट जाया करें, 5 मिनट के लिए लेट जाया करें। थिक सा मास्क है, फेस एंड नेक पे आपने लगाया अच्छी तरह से और उसको छोड़ दिया और फिर आफ्टर ये 20 से 25 मिनट अगर आप छोड़ें तो बेहतरीन है। और उसके बाद इसको आराम से लूक वार्म वाटर, यानी कि ना ठंडा हो ना गर्म हो, लूक वार्म वाटर से फेस एंड नेक से साफ़ करके और टावल को से पैट ड्राई कर लें अपने फेस और नेक को। ये बड़ा ही अच्छा और बहुत ही नरिशिंग मास्क है और ये हर स्किन टाइप के लिए बहुत ही अच्छा है। ऑयली स्किन पे शायद इतना ज़्यादा सूटेबल ना हो, बट मतलब आप ट्राई कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। ये सब स्किन टाइप्स को बहुत ज़्यादा सूट करेगा। ड्राई स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, नॉर्मल स्किन के लिए। सो बनाना एंड योगर्ट, बहुत ही सिंपल, दही और केला। आ जाते हैं एक ऐसे मास्क की तरफ जिसकी मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। I thoroughly enjoy this mask. इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी होती है क्योंकि इसमें um, अब देखिए ना, खीरे की भी बड़ी फ्रेश स्मेल होती है, संदल का जो पाउडर है uh, उसकी भी बड़ी प्यारी स्मेल होती है, एंड then of course हमारा जो रोज़ वाटर है, अर्के गुलाब, उसकी तो वैसी बड़ी अच्छी स्मेल है। आपने क्या किया कि आपने अपने खीरे का जो पल्प है, जो आपने इसको अभी ब्लेंड किया है, आ, क्या कद्दूकश किया है, इसके हमने पल्प को डाला, इसमें हमने डाला संदल का पाउडर। आप अच्छा खासा डाल सकते हैं, it's not a problem. And then आपने उसके अंदर डाल दिया अर्के गुलाब।
अब आपने इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया। ये एक ज़रा डिफरेंट सा है आ, मास्क, आपने पहले नहीं इसके बारे में सुना होगा या देखा होगा, बट मैंने वो कॉल वो चीज़ें मिक्स की हैं जो एक दूसरे के साथ कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। ये थोड़ा सा मेसी मास्क है, तो मैं यही रेकमेंड करती हूँ कि ये जब आपने शावर लेना है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो उससे बिल्कुल पहले अपने फेस एंड नेक पे लगा लें। और टावल जो है ना, आप इस तरह करके अपनी जिस तरह जो भी आपने कपड़े पहने, तौलिया इस तरह लगा के इसको फेस एंड नेक पे इसको आपको लगा के लेटना ही पड़ेगा, क्योंकि ये ज़रा सा वाटरी हो जाता है और मैं चाहती हूँ कि खीरा भी आपकी स्किन पे लगा रहे। इसके साथ आप क्या करें कि आप ठंडे खीरे के स्लाइस करें और वो अपनी आंखों के ऊपर रख दें। तो पहले आपने अपने फेस और पूरे नेक के ऊपर इसको लगाया, उसके बाद, और इतनी इसकी खूबसूरत स्मेल है, संदल का पाउडर, रोज़ वाटर, अर्के गुलाब और खीरा, you can imagine how nice it's smelling. खाने के काबिल नहीं, लगाने के काबिल ज़रूर है। और फिर उसके बाद आपने ठंडे ठंडे खीरे जो हैं वो अपनी आइज़ के ऊपर रखे और आप लेट गए। उसके बाद उठे, जाके शावर लें। अगेन जब शावर लें तो साबुन वगैरह अपने फेस पे नहीं आपने लगाना, जस्ट वैसे ही आप जो है पानी के छट्टे मुंह पे और नेक पे लगा दें, बाकी बाकी बॉडी पे सोप वगैरह लगाना है तो लगा लें। अब आ जाते हैं फाइनल मास्क की तरफ, जो मास्क कम और एक ही इंग्रेडिएंट है जो आपने अपने चेहरे पे लगाना है, शहद। Honey is your best friend. अगर आपके पास और कुछ भी नहीं है घर में लगाने को तो फेस एंड नेक पे प्लेन शहद भी लगा लें तो क्या ही इसका असर होगा आपकी स्किन पे, इतना खूबसूरत ग्लो आ जाता है। योगर्ट एंड दही की भी कॉम्बिनेशन मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। योगर्ट और क्यूकम्बर की कॉम्बिनेशन, मतलब योगर्ट क्यूकम्बर और हनी की कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी है। तो ये प्योर हनी जो है, खालिश शहद स्किन के लिए बहुत अच्छा है। बाय द वे शहद और ग्लिसरीन भी मिक्स करें तो बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। मैं आज आपको, अगर आपकी थोड़ी सी ऑयली स्किन है, तंग करती है आपको स्किन, तो आपने अपना ये एक चम्मच शहद डाल लिया और उसके अंदर आपने सिंपली लेमन जूस डाल दिया, नींबू का रस। वेरी वेरी इजी। ये आपने अपने फेस एंड नेक पे लगा लिया, मिक्स करके अच्छी तरह से। वाटरी सा होगा थोड़ा सा, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम. चीज़ें आपको पता है कि कभी-कभी जो है वो आ, हर चीज़ जो है वो थिक थिक, क्योंकि देखें यूजुअली थिकनिंग थिकनिंग एजेंट्स डाले जाते हैं। ये देखें आपने सिर्फ लीमू और शहद अपने फेस एंड नेक पे अगर लगा लिया तो ये ऑयली स्किन के लिए एक अच्छा मास्क है। लीमू निकाल दें तो प्योर हनी अपने फेस एंड नेक पे लगा दें, it's good for you also. मैं कोशिश करती हूँ कि वही मास्क जो मैं आपको बता रही हूँ वो आप अपनी वेरियस डिफरेंट स्किन टाइप्स पे लगा लें। सेंसिटिव स्किन जो है उस पर थोड़ा सा सिर्फ शहद लगा लें, हनी को हनी लगा लें, लेकिन नींबू के रस को अवॉइड करें। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है, अगेन संदल का पाउडर अवॉइड कर दें, सिर्फ क्यूकम्बर एंड रोज़ वाटर खीरा लगा लें तो आपकी सेंसिटिव स्किन को बड़ा अच्छा असर होगा। And by the way sensitive skin पे योगर्ट और बनाना वाला जो मैंने आपको मास्क बताया है वो आप बड़े आराम से लगा सकते हैं। So these are the different mask that you can utilize. देखें, और ये सब चीज़ें जो हैं संदल के पाउडर के अलावा आपके खाने में भी बहुत अच्छी हैं। केले का भी इस्तेमाल करें अपनी खुराक में, दही भी खाएं, खीरा very very good for you. Rose water अगर आप थोड़ा सा पी लिया करें तो उसमें उसके कोई नेगेटिव असरात नहीं है। It's very refreshing ठंडा रोज़ वाटर के दो चार चम्मच अगर हम पी लें तो। देन गुलाब की पत्तियाँ वैसे भी खाई जा सकती हैं। Then you got honey as well, honey is so good for you. Fresh lemon juice अगर आपको सूट करता है ज़रूर कंज्यूम करें। वेरियस डिफरेंट चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, लेकिन मज़ा तभी आएगा जब आप इनको यूटिलाइज़ भी करेंगे और मुझे फिर बताएंगे कि आपको कैसा रिज़ल्ट मिला। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कीजिएगा और ऑफ कोर्स मेरे कमेंट्स के सेक्शन में बताइएगा कि मज़ीद किस चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं या किस किस्म की वीडियोस देखना चाहते हैं। खुदा हाफिज़।